तो गाइस इस क्वेश्चन में हमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एस्टिमेट करने हैं और हमें ये कहा गया है कि अगर वन एम्पियर का करंट यहाँ फ्लो कर रहा है, वन एम्पियर का करंट फ्लो कर रहा है तो 16 सेकेंड में रफली कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इस फिलामेंट के थ्रू पास होंगे। ठीक है, तो हमें ये एस्टिमेट करना। हम लोग जानते हैं कि जो करंट I होता है that is Q by T, where Q क्या है, क्यू चार्ज अगर पास करता है इस फिलामेंट से तो क्यू बाई टी होता है। लेकिन हम लोग जानते हैं कि कोई भी अगर वायर लेते हैं और वायर का कोई भी क्रॉस सेक्शन है, सपोज ये हमारा एक क्रॉस सेक्शन हो गया, इस क्रॉस सेक्शन को जो पार करने वाले इलेक्ट्रॉन्स हैं अगर उनकी संख्या हमको पता है तो हम ये कह सकते हैं कि कितना चार्ज इस क्रॉस सेक्शन एरिया को पास किया है। सपोज एन इलेक्ट्रॉन अगर पास करते हैं तो आप ये कह सकते हो जो चार्ज पास किया है वो एन इंटू ई होगा, where E is charge on the electron, that means one point six into ten power minus nineteen. अगर हम इसको प्लेस कर दे ऊपर करंट वाले एक्सप्रेशन में तो फॉर्मूला इंटीग्रेट होके क्या हो जाएगा, एन ई अपॉन टी हो जाएगा। अब हमें एस्टिमेट करना है यहाँ पे एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, तो एन को सब्जेक्ट अगर बना लें हम लोग तो आई इंटू टी अपॉन क्या आ जाएगा, ई आ जाएगा, जहाँ पे हमें सारे डेटा पता है। आई कितना है अपने पास, वन एम्पियर है, उसके बाद टी कितना है, ये कहा गया है सोलह सेकेंड्स हैं, sixteen seconds, and last information E दिया नहीं गया है, ये आपको मेमोराइज होना चाहिए, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. अब ये सारी वैल्यू हम लोग अगर प्लेस कर देते हैं तो N equals to I one into sixteen over क्या हो जाएगा, one point six into ten to the power minus nineteen. अब अगर आप ये डेसिमल रिमूव करते हो तो क्या पे करोगे, एक टेन पे करोगे न्यूमरेटर में, है ना। उसके बाद ये सिक्सटीन और सिक्सटीन क्या हो गया, कैंसिल हो गया। अब ये टेन की पावर नाइनटीन ऊपर जाके क्या हो जाएगा, टेन की पावर नाइनटीन और प्लस एक टेन तो ऊपर से पहले है, तो टेन की पावर कितना हो गया, ट्वेंटी हो गया। That means that is first A option is correct. Thank you guys.